घर और किचन के काम तो हम सबको करने ही पड़ते हैं, लेकिन सर्दी के जब मौसम होता है ना तो उस समय तो ये बहुत ही ज़्यादा झंझट भरे लगते हैं। लेकिन कुछ टिप्स और ट्रिक्स के थ्रू किए जाएँ तो जो झंझट भरे काम है वही आसान हो जाते हैं। साथ ही साथ हमारा समय और पैसा दोनों बचता है। Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर। कई बार ऐसा होता है, मेरी पहली टिप है आज रोटी बनाने को लेकर। कई बार ऐसा होता है कि हमें बहुत ज़्यादा जल्दी रहती है और हम चाहते हैं कि एक साथ हमारी दो दो रोटी मिलकर तैयार हो जाएँ, क्योंकि हमें खाना साथ ही साथ सर्व भी करना है, रोटियाँ बनानी भी हैं। तो उसके लिए छोटी सी टिप है, दो लोइयों को मैंने आपस में बेल लिया है और उसके बाद उसमें ना आटे में अच्छे से डस्ट करके बीच में थोड़ा सा इसमें मैंने देसी घी लगा दिया है और उसके बाद मैंने दूसरी जो लोई थी हमारी वो ऊपर से इसी के ऊपर रख ली है। इस तरह से हम इन रोटियों को जब बनाएँगे ना तो एक बार में हम दो रोटी बेल पाएँगे। जो हमारा एक रोटी बेलने का टाइम बचेगा उस टाइम में हम अपने खाने को सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं आप जब रोटी बनाएँगे ना तो बहुत ही फटाफट और बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम फूली फूली रोटियाँ बनेंगी। तो अभी मैं आपको बेल कर और सेक कर दिखाती हूँ, आप हैरान रह जाएँगे, इतनी बढ़िया फर्स्ट क्लास फूली फूली सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी बनकर तैयार होती हैं। तो मैंने यहाँ पर रोटी को तवे पर डाल दिया है और मैं अभी आप इसको फुला के और सेक कर पूरा दिखाऊँगी, बिल्कुल लाइव बिना स्किप किए हुए। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे, ज़रा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। और मुझे कमेंट कर कर आप लोग बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आप लोगों को थैंक्स बोल सकूँ। तो देख सकते हैं मैंने रोटियों को दोनों साइड से पलट लिया है और अब देखिए एक बार ही पलटने पर ये दोनों रोटियाँ बहुत ईजिली अलग-अलग हो गई हैं। उसके बाद है मैंने जो हमारा अंदर वाला पोर्शन था उसको भी अच्छे से सेक कर तवे पर तैयार कर लेंगे, फिर हम इन्हें सेक कर दिखाएंगे। तो इतने समय में हमारा काफ़ी समय बच जाता है, जिससे कि हम और भी एक्स्ट्रा साथ-साथ किचन में काम कर लेते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम ना रोटियां बनाने में ही लगता है किचन में, क्योंकि वो हमें कंटिन्यूस खड़े होकर बनानी पड़ती हैं। बाकी काम तो ऐसे होते हैं कि हम चलते फिरते में कर सकते हैं। तो हमने दोनों साइड से रोटियां अपनी पचा ली हैं खूब अच्छे से। अब हम इसे गैस से हटाकर और रोटियों को सेकने का नंबर लगाते हैं। तो देखिए रोटी जैसे ही मैंने गैस पर रखी एकदम फर्स्ट क्लास फूली फूली सी बनकर तैयार हुई है। तो इस ट्रिक से आपको जब भी कभी जल्दी हो या फिर ज़्यादा रोटियां बनानी हो, आपके पास टाइम कम है और रोटियां आपको जल्दी जल्दी बनाकर रखनी है, तो आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। रोटियां आप जब भी बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपकी शेप भी ख़राब नहीं होगी और रोटियों की जो शेप है एकदम परफेक्ट रहती, रहती है और साथ ही साथ रो-, रोटियां एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनती हैं। तो देख सकते हैं आप कितनी फुली फुली मस्त रोटियाँ बनी हैं, कोई नहीं कह सकता कि ये रोटियाँ हमने दोनों एक साथ बनाई हैं। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी नए वाले जो आलू आ रहे हैं आजकल मार्केट में, जब भी हम इनकी सब्जी वगैरह बनाते हैं ना तो इनकी सब्जी तो मीठी मीठी बनती है, और अगर हम इन्हें बॉईल करते हैं तो जब हम इसकी पिट्ठी वगैरह बनाते हैं तो वो एकदम पतली पतली हो जाती है, जिससे कि हमें आलू के पराठे या फिर कचौड़ी वगैरह कुछ भी बनाना है तो वो बिल्कुल भी अच्छे से स्टफिंग करने में नहीं आते हैं। तो उसके लिए ना एक बहुत छोटी सी टिप है, जब भी आपको अगर सब्जी बनानी है या फिर बॉयल करने हैं तो उस टाइम पर आप क्या कीजिए, जब भी आप बॉयल करने रख रहे हैं तो आप उसमें एक चम्मच से थोड़ा कम नमक डाल दीजिए। और नॉर्मल वही खाने वाला नमक है ये, उसको डालने के बाद आप बॉयल करने के लिए रखेंगे ना तो आपके आलू बिल्कुल भी बाद में जो मिठास रहती है वो भी नहीं रहेगी और एकदम जो पानी छोड़ देते हैं, एकदम पतले पतले हो जाती है पिट्ठी, वो भी नहीं रहेगी। और अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो इस तरह से इसके लिए भी कर सकते हैं कि आप जब भी सब्ज़ी के लिए आलू काटते हैं तो उनको थोड़ी देर के लिए नमक वाले पानी में डिप करके छोड़ दीजिए, तो उससे सब्ज़ी मीठी मीठी नहीं बनेगी। आई होप छोटी सी टिप थी, आपको पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी चाय को लेकर। कई बार बिगनर्स जो होते हैं, जो अदरक वाली चाय बनाते हैं ना, तो उनके साथ ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि उनकी जो चाय है ना वो बहुत जल्दी फट जाती है, क्योंकि उन्हें नहीं पता रहता है कि किस समय पे क्या चीज़ डालनी चाहिए। तो उसके लिए बहुत छोटी सी ट्रिक है, जब भी आपको चाय बनानी हो ना तो पहले अच्छे से या तो पानी में आपको अदरक पत्ती चाय पत्ती खुला ले ली, लेकिन कुछ लोग दूध में ही मतलब चाय पीना पसंद करते हैं, तो उसके लिए ये ट्रिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जब आपका दूध या चाय जो भी बना रहे हैं आप, उसको अच्छे से पक जाए, खौल जाए, उस समय पर ही अदरक डालिए। अगर आप ठंडे दूध में अदरक डाल देंगे ना तो वो दूध फट जाता है, इसलिए चाय फट जाती है हमारी। तो जब भी आपको दूध वाली चाय पीनी है ना तो आपको चाय में अदरक तभी डालना है जब वो दूध अच्छे से पक जाए, एकदम बढ़िया तरीके से एक उबाल आ जाए। इस टाइम पे अगर आप अदरक को डालेंगे तो आपकी चाय बिल्कुल भी नहीं फटेगी। ये स्पेशली बिगनर्स के लिए जो बच्चों को नहीं पता है। तो आई होप छोटी सी टिप थी, पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो नेक्स्ट टिप है मेरी तवे को लेकर। जब भी हम पराठा वगैरह तवे पर बनाते हैं तो उस समय पर आप देखते हैं ये पराठे पे ना, पराठे की वजह से हमारे तवे पर एक लेयर जैसी जम जाती है, जिससे कि हम अगर नेक्स्ट टाइम बनाएंगे तो इस पर ना हमारी रोटी वगैरह बहुत ज़्यादा चिपकती हैं। तो उसके लिए भी एक छोटी सी ट्रिक है। आपने अपने घर में जब भी चाय वगैरह बनाते हैं तो चाय की जो पत्ती बचती है ना, उसी समय पर उसे गरम-गरम लीजिए और आपका तवा भी रोटी वगैरह बनाई हो तो हल्का सा गर्म हो, उस समय पर आप इस पत्ती को डाल दीजिए जो हमारी यूज़ की हुई अदरक पत्ती है, और अपने तवे पर अच्छे से इसे फैला दीजिए जहाँ जहाँ पर आपको लग रहा है कि ज़्यादा चिकनाई वगैरह चिपक गई है। तो ये नॉन स्टिक पैन के लिए भी बहुत बेस्ट है और लोहे के तवे के लिए भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है। तो मैंने यहाँ पर हल्का सा तवा गर्म कर लिया था और जो मेरी चाय की पत्ती थी वो भी गर्म थी। तो उसी टाइम समय पर आपको करना है ये चीज़। और उसके बाद आप इसको जब फैला देंगे ना तो एक काम और करिएगा, अगर चिकनाई ज़्यादा हो गई है तवे पर तब आप क्या लेंगे, एक लेंगे पुराना घर में ख़राब नींबू हो या अच्छा नींबू हो, कोई भी हो। तो यहाँ पर मेरा थोड़ा सा सूखा हुआ नींबू था, उसको लूँगी। तो यहाँ पर मैं इस नींबू को कट कर लूँगी और मुझे इसके लिए पूरे नींबू की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरा तवा ज़्यादा गंदा नहीं है, मेरे तवे पर ज़्यादा चिकनाई नहीं थी। उस समय पर मैं इसका नींबू का जो रस है गरम-गरम पत्ती और तवे के ऊपर डाल दूँगी। और उसके बाद आपको कोई मेहनत नहीं करनी है, कुछ रगड़ना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। नॉर्मल जो आपका ये छिलका है ना नींबू का, बस इसी को धीमे-धीमे अपनी पत्ती की मदद से और नींबू की छिलके की मदद से इसको थोड़ा-थोड़ा आपस में चलाते रहना है तवे पर। रगड़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं। आपकी जो चिकनाई है ना तवे की, बिल्कुल बहुत ही ईजिली साफ़ हो जाएगी।
बस आपको ये काम एक मिनट के लिए करना है लगातार, हल्के हल्के गुनगुने से तवे पर। आप देख रहे होंगे भाप निकल रही है तवे पर, क्योंकि मैंने ये तवा हल्का सा गर्म कर रखा था और जो चाय की पत्ती है वो भी हल्की सी गर्म है। तो अगर गर्म कर पे नहीं भी हो ना तो आप उस टाइम पे थोड़ी देर के लिए फ्लेम को ऑन कर सकते हैं, अगर आपको ये सफाई करनी है अपने तवे या कढ़ाई किसी भी चीज़ की। इस तरह से लोहे के तवे या नॉन स्टिक पैन जो भी होते हैं ना, सब बहुत बढ़िया तरीके से काम करने लगते हैं। अगर थोड़े बहुत ख़राब भी हो गए हैं ना तो वो भी अच्छे से, बहुत अच्छे से काम करने लगते हैं। तो देख सकते हैं ये पूरी चिकनाई साफ़ हो गई है। अब मैं आपको इसको नॉर्मल ठंडे पानी से धोकर दिखाती हूँ, जिससे ना इसकी बिल्कुल भी चिकनाई जितनी भी थी सारी हट चुकी है। तो देख सकते हैं आप, मेरा तवा एकदम बढ़िया तरीके से साफ़ हो चुका है और इसमें बिल्कुल भी चिकनाई की लेयर नहीं है। आई होप आपको ये छोटी सी टिप थी पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो जी नेक्स्ट टिप है मेरी पालक को लेकर। हम लोग ना पालक के पराठे या पूड़ी वगैरह जब बनाते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि हम जब इसका आटा लगाते हैं ना तो वो आटा बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। हम उसको कितने भी अच्छी तरीके से लगाएँ लेकिन वो आटा बहुत जल्दी पतला हो जाता है। तो उसके लिए मैं आज आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगी आटा लगाने की, जिससे ना आपका आटा बिल्कुल भी पतला नहीं होगा और आपके रोटी पराठे जो भी आप बनाएंगे ना बहुत ही अमेजिंग बनेंगे। तो चलिए फटाफट से आटा लगाना हम बताते हैं किस तरीके से आपको आटा लगाना चाहिए, जिससे कि आपका जो पालक के पराठे वगैरह हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लूँगी सूखा हुआ आटा, जितना मुझे ज़रूरत है उतना, आपको जितनी भी ज़रूरत हो आप उतना ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक किचन टॉवल बिछा लिया और इसी के ऊपर मैं आटा लगाऊंगी। आटा लगाने से पहले ना छोटा मोटा कपड़ा ज़रूर बिछा लेना चाहिए, जिससे कि आटे की जो परात है ना ये आगे पीछे खिसकती नहीं है, जिससे हमें आटा लगाना थोड़ा आसान हो जाता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर आटा ले लिया और आटे में ना हम कुछ चीज़ें डाल देंगे, जैसे कि ये अजवाइन है और जीरा है। इसको हाथों से अच्छे से क्रश करके आप डालेंगे ना, पालक हो या मेथी हो, किसी के भी पराठे अगर आप बना रहे हैं तो इन चीज़ों को डाल दीजिए, जिससे ना आपके पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और साथ ही साथ डाइजेस्ट भी बहुत अच्छे से होते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालूंगी। अगर आपके यहाँ स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप थोड़ी और ज़्यादा डाल सकते हैं। और मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है और अगर आप चाहें तो इसमें हींग डाल सकते हैं, लेकिन मैंने हींग स्किप की हुई है, तो आप चाहें तो डाल सकते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पराठे वगैरह जो होते हैं ना वो बिना नमक के बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। और अब हम इसमें ना पानी नहीं ऐड करेंगे, हम इसमें डायरेक्ट पालक डालेंगे अपना। और पालक को ना जब भी आपको पराठे वगैरह बनाने हैं तो कम से कम एक घंटे पहले धोकर जाली के ऊपर रख दीजिए, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो मैंने यहाँ पर धोकर काफ़ी देर पहले रख दिया था, तो मेरे पालक में बिल्कुल भी पानी नहीं है। और उसके बाद मैंने ये करीबन आधा पौना किलो पालक था, पूरा पालक ले लिया है।
और अब हम इस पालक में ही अच्छे से सूखे आटे को मल मल के रखेंगे, पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि पालक ना अगर आप इसको आटे के साथ बाइंड करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ना तो वो ऑटोमेटिक इसमें जो पालक में पानी होता है वो छूट छोड़ देता है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है। इसीलिए हम जब छोटी सी गलती करते थे कि हम इसी समय पर पानी ऐड कर लेते हैं ना तो हमारा आटा जो है बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। अब हम इसे धीरे धीरे से पहले अच्छे से मलेंगे और जब हमें दिखेगा कि इसमें थोड़ी बहुत हमें क्वांटिटी पानी की ज़रूरत है, हम बहुत थोड़ा थोड़ा इसमें पानी ऐड कर करके अपने आटे को अच्छे से टाइट डो बनाकर तैयार करेंगे। पहले हमने इसे दो मिनट के लिए छोड़ दिया था ऐसे ही, आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक इसने पानी को छोड़ दिया, जिससे कि मेरा जो आटा है पहले से काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसको लगाएंगे आटे को। देखिए अभी तक मैंने इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं किया था, अब मैं इसमें इस समय थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और बहुत हल्के हल्के हाथ से आपको स्प्रिंकल करके पानी डालना है, जिससे एक साथ ज़्यादा अगर हो गया तो हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से नहीं गुनता है। पालक हो या मेथी हो, कुछ भी हो, इन चीज़ों में जब नमक लग जाता है तो ये अपना जो पानी होता है उसे छोड़ देते हैं। अब देखिए मैंने इसमें करीबन आधा ग्लास के करीब पानी डाला था पूरे आटा लगाने में और हमारा जो ये आटा है ना बहुत बढ़िया तरीके से तैयार हो गया है। और इसे इस समय पे हल्का सा टाइट ही रखना चाहिए। इससे क्या होगा, जब हम बनाएंगे ना तो इसकी रोटियां बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगी। देख सकते हैं आप, आधा ग्लास इसमें पूरे आटे में पानी हमारा यूज़ हुआ है। आई होप आपको मेरी सभी टिप्स पसंद आई होंगी। अगर टिप्स पसंद आई हों तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ आपको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।